नमस्कार। कुछ बातें ऐसी होती है ना कि आप अपने दिमाग में बैठा लेना। वो बातें अगर आपने अपने दिमाग में बैठा ली ना तो आप जो आप कोई कार्य कर रहे हो ना, उस कार्य से बेहतर कार्य आप कर पाओगे। कुछ इनोवेटिव, कुछ डिफरेंट तरीके से वो कार्य आप कर पाओगे, अपने कार्य में कुछ नया कर पाओगे। कुछ ऐसी अच्छी बातें हैं जो आपको अपनानी चाहिए अपने लाइफ में। नंबर वन, आप कोई भी बहाना बनाते हो ना तो आप क्या देखते हो? आप किसी दूसरे को धोखा देते हो या अपने फ्रेंड को धोखा देते हो या आपने किसी को भी धोखा देते हो? नो नेवर। अगर आप कोई बहाना क्रिएट कर रहे हो ना तो समझ लेना सबसे बड़ी आपकी भूल है। आप दूसरों को धोखा नहीं दे रहे हो, आप, आप स्वयं को धोखा दे रहे हो। अरे यार अभी बहुत सारा टाइम है यार, ये काम मैं कल भी कर लूँगा, परसों भी कर लूँगा। काम टालने की आदत, काम जी चुराने की आदत, कुछ ऐसे ऐसे बहाना होते हैं ना, हर इंसान के वो कॉमन बहाने होते हैं। अगर आप भी ये बहाना करते हो ना तो ध्यान रखना, आप किसी दूसरे को धोखा नहीं दे रहे हो, आप अपने स्वयं को धोखा दे रहे हो। इसीलिए कभी भी बहाने मत बनाना अपने लक्ष्य के प्रति, वरना आप अपने लिए स्वयं कब्र खोदोगे। समझदार व्यक्ति क्या करता है पता है आपको? उसके कान ओपन रहते हैं और उसका मुंह क्लोज बंद रहता है। अगर आपको भी कुछ अच्छी बातें ग्रहण करनी है, कुछ नया सीखना है, कुछ लोगों से कुछ बातें गेन करनी है ना, तो अपना मुंह बंद रखना और कान खुले रखना। जो बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं, जो समझदार व्यक्ति होते हैं, वो क्या करते हैं? वो अपने कान खुले रखते हैं। कान खुले क्यों रखते हैं? कुछ अच्छी अच्छी बातें वो ग्रहण कर सके लोगों से, और मुंह बंद रखते हैं वो। उनको पता है कि अगर किसी की बात को अपन को सुनना है, कुछ नया ग्रहण करना है, तो मुंह बंद रखना होगा। अगर वो बोलेंगे तो वो कैसे सुनेंगे अच्छी अच्छी बातें। इसीलिए आप हमेशा अपने कान खुले रखें और मुंह बंद रखें। हमेशा अपनी गलतियों पर ध्यान देना। हर इंसान से गलती होती, कोई भी कार्य करता उससे गलती होती, लेकिन अगर आप अपनी गलती को सुधारोगे ना, आप अपनी गलती पर एक रिसर्च करोगे कि यार मैंने कहाँ गलती की है और क्यों गलती की है और किस वजह से गलती की है, अगर आप उस गलती को दोबारा रिक्रिएट नहीं करोगे, दोबारा वापस नहीं करोगे ना, तो आप जीवन में कभी मात नहीं खाओगे। वही गलती दोबारा करोगे, वही गलती तिबारा करोगे, तो आपसे बड़ा मूर्ख इस दुनिया में कहीं नहीं होगा। आपसे बड़ा स्टूपिड इस दुनिया में कोई नहीं होगा। इसीलिए कोई भी आप मिस्टेक करते हो, कोई बात नहीं, एवरीवन कैन मिस्टेक, हर कोई मिस्टेक कर सकता है, लेकिन अगर आप उस मिस्टेक को वापस रिपीट करोगे ना, तो बस यही आपकी गलती होगी। मिस्टेक को रिपीट मत करना, जीवन में हमेशा आगे बढ़ते जाओगे। कोई भी छोटा बीज होता है ना, वो ज़मीन में जब डाला जाता है ना, तो कुछ समय बाद वो पेड़ का रूप ले लेता है। तो एक छोटा विचार है, एक पॉजिटिव थिंकिंग अपने दिमाग में हमेशा रखना। जीवन में कभी भी नेगेटिव थिंकिंग मत आने देना। एक छोटा सा पॉजिटिव विचार आपके दिमाग में कुछ भी कर सकता है, और एक छोटा सा नेगेटिव विचार आपके माइंड में एनीथिंग कैन हैपन, कुछ भी कर सकता है। तभी तो बड़े-बड़े विद्वान लोग क्या कहते हैं, माइंड में हमेशा पॉजिटिव सोच रखें। वो क्यों कहते हैं? उनको पता है कि जिस इंसान के माइंड में पॉजिटिव सोच होती है ना, कुछ भी कर सकता है। इसलिए किसी भी कंडीशन में, every condition, in any situation, कभी भी अपने माइंड में नेगेटिव थिंकिंग मत लाना। जिस दिन आपके दिमाग में नेगेटिव थिंकिंग आ गई ना, उस दिन से आपका पतन शुरू हो जाएगा। इसलिए हमेशा आप चाहे किसी भी कंडीशन में हो, वर्स्ट वर्स्ट से कंडीशन में हो, आपकी बुरी से बुरी हालत हो, फिर भी माइंड में पॉजिटिव सोच रखना। वह पॉजिटिव सोच से आप कुछ भी कर सकते हो। इस दुनिया की पता है आपको बहुत बड़ी खराब आदत है, रोते को रुलाती है ये दुनिया और डरने वाले को डराती है। इसीलिए ध्यान रखना कि आप दुनिया के सामने अपना दुखड़ा न रोए, आप दुनिया के सामने अपने आप को मत डराए, वरना यहाँ आपको कोई नहीं मिलेगा आपको सपोर्ट देने के लिए, आपको ढांढस बधाने के लिए। आप रोओगे तो दुनिया में ऐसे लोग और भी मिलेंगे को आपको और ज़्यादा रुलाएंगे। आप डरोगे तो दुनिया में ऐसे लोग और भी मिलेंगे जो आपको और डराएंगे। इसीलिए ऐसा कभी मत करें, हमेशा अपने अंदर एक साहस, धैर्य और हिम्मत रखें। ये दुनिया बहुत निकम्मी है, यह दुनिया रोने वालों को रुलाती है और डरने वाले को डराती है।